C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरा प्रस्तुत है कक्षाच्छे की उर्दु की पाठे पुस्तक अपनी जबान के एक पाठ पर आधारित कारेकरम आस्मानी दोस्त मार्च के महीने के वो दिन थे जब हवा ना जाने कहां से चलना शुरू होती है और तेज आधी बन जाती है सुब से ठंडी हवाएं चल रही थी और आस्मान पर तेजी से बादल छाय जा रहे थे मेंने अपनी पहली मंजिल के फ्लैट की बालकनी में वील्चेयर यानि पहियों वाली कुर्सी पर बैठी बाहर पार्क में खेलते बच्चों को देख रही थी बच्चों को तेज हवाओं की कोई परवाह नहीं थी वो सब तो खेल में मस्त थे अरे मिनी अभी तक अंदर नहीं आई बारिश में आने वाली है चलो मैं ही देख कर आती हूं मिनी मिनी बेटा हा मम्मी मिनी गुडिया हवा बहुत तेज चल रही है बाहर बैठना ठीक नहीं है चलो अंदर चले बस थोड़े देर और अच्छी बेटी है न मेरी उसकी मम्मी ने पार्क में खेलते बच्चों को देखा लंबी ठंडी सांस ली और अंदर जाते हुई बोली अच्छा ध्यान रखना बारिश शुरू होने से पहले ही अंदर आ जाना चीक है ठीक है मम्मा देखो मैं नहीं चाहती कि तुम बारिश में भीग जाओ मेरी बेटी मिनी बारा साल की थी और माजूर थे वो अपनी कमीज के बटन नहीं लगा सकती थी उसने दांट साफ करना और चमचे की मदस से खाना सीख लिया था वो अपनी वीलचेर भी खुद चला लेती थी मगर मिनी का कोई दोस्त नहीं था कोई ऐसा नहीं था जो मिनी के साथ खेले वक्त गुजारने के लिए मिनी का सबसे अच्छा मश्कला बच्चों को खेलते हुए देखना था बारिश की बड़ी-बड़ी बूंदे गिरने लगी मगर बच्चे अपने खेल में लगे रहे बड़ी सी लाल गेंद उपर नीचे उछलती रही अचानक बच्चों के बीच एक और गेंद आ गए एक कत्थई रंकी गेंद लड़कियों ने चेखे मारी और लड़के गला फाड़ फाड़ कर चिलाने लगे एक लड़का गेंद को चूने के लिए जुका तब ही अचानक उसने पर फड़ फड़ाए और उड़ गई इससे पहले कि मिनी को समझ में कुछ आता कि क्या हुआ नई गेंद उड़ती हुई उसकी बैलकनी तक आ गई और उसकी गोद में उतर गई अरे ये गेंद मेरे पास अरे ये तो हिनने लगे अरे ये तो पंक है ये तो चिड़िया है तो मेरे पास आई मारे हैरत के एक पल तो मिनी की समझ में कुछ नहीं आया जब ज़रा समली तो देखा कि उसकी गोद में जो चीज है वो गेंद नहीं एक चिड़िया है जो डर के मारे सिकुडी, सिम्टी उसकी गोद में बैठी है बारिश अब केस हो गई थी मेरी चिड़िया और मैं तुझे बारिश में भीगने नहीं दोंगे अरे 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 डर मत तुझे कुछ नहीं होगा, मैं हूँ तेरे साथ मिनी, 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 अरे बेटा बारिश में भी ये क्या है तरी गोद में ममी ये बदक है, आसमान से आई है अरे हाँ, आजा, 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 ममी, क्या हो ममी जरा से चोच मार दी थी इस शैदार ने, चलो इसे लेकर अंदर चलते ही ये ठीक है यकीनन वो चड़िया बतक ही थी ठंडे शिमाली हिस्से से हर साल हिंदुस्तान आने वाला एक महमान शायद वो अपने गौल के साथ अपने वतन वापस जा रही होगी मगर तेज हवा की वजह से अपना रास्ता भूल गई अपने साथियों से दोबारा जामिल्ले की दिवानावार कोशिश में चोट लग गई वो एक खूपसूरा जंगली बतक थे उस वक्त वो बेहत ठकी हुई लग रही थे देखो बिचारी कितनी ठकी हुई लगती है कितनी निढ़ाल है इसको भूग भी लगी है इतना उड़कर जो आई है तुमारे पास चलो देखते हैं कि इसे क्या पसंद है क्या ना पसंद है क्या खाती है ये बतर है ना शाम तक मिनी और उसकी ममी बतख को कुछ खिलानी की कोशिश करती रही उन्होंने उसके सामने रोटी के टुकडे, फलियां और फल सब कुछ रखा अरे मेरी नन्नी बतख खाना खाएगी आ, आ, मेरी छोटी बतख के लिए रोटी के छोटी छोटी टुकडे ये लो रोटी अरे ये फलियां भी वो खिला कर देखो इसे हाँ मम्मी अच्छा मम्मी इसे पकेट चावल के साथ दूद दे दीजे न अच्छा ये भी मिनी की तरह दूद चावल खाती है मम्मा आपको पता है इसका नाम क्या है नाम इस बतख का नाम हाँ मम्मी मुझे मालूम है इसका नाम क्या है अच्छा मित्रा मित्रा तु बड़ा प्यारा नाम है है ना मम्मी हाँ मित्रा क्या हाल है तुम्हारी मित्रा देखो मम्मी अरे आज तो मिनी बड़ी खुश है क्या बाते वही पापा पापा देखो मेरी बतत मित्रा मित्रा अहा तो मिनी ये बताओ मित्रा कहां सुएगी मित्रा को कहां पर लिटा है मिनी पापा मैं चाहते हूँ कि ये मेरे पास ही रहे अच्छा शायद उसे रात में मेरी जरुवत पड़े हाँ हाँ क्यों नहीं क्यों नहीं हम इसे एक छोटी सी टोकरी में सुलाएंगे अरे वाँ अरे वाँ बहुत अच्छे कितनी प्यारी है ये मित्रा आखिर उन्होंने मित्रा को एक तिनकों की टोकरी में बैठा कर मिनी के पलंग के पास रख दिया मिनी की उम्मीदों के खिलाफ मित्रा ने रात में उसे बिल्कुल नहीं चकाया जब सुभ सवेरे उसकी आँख खुली मित्रा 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 मित्रा, मित्रा, मम्मी मगर डर और घपराहड से उसका हाल खराब हो गया जब उसने देखा कि टोकरी खाली है मित्रा, मम्मी, मित्रा, मित्रा मिनी एक कोहनी के बल उठकर चिलाई और उसने देखा कि वो बातरूम में से आँखे चमका चमका कर उसे देख रही है जब मिनी घिसट घिसट कर उसके पास पहुची तो उसने पर फड़ फड़ाए और फुदक कर दूर चली गई मिनी ने बड़ी मुश्किल से जब उससे पकड़ा तो उसने फॉरन ठूंग मारती मिनी क्या हुआ बेटा उसकी मम्मी घबरा कर चिलाई और कमरे में आ गई मगर जब उन्होंने बतख को अपनी बेटी के बाजूँं में देखा तो उनकी घबराहट खुशी में बतल गई मिनी मित्रा के साथ खेल रही हो हा ममी देखो मैं तुम्हारे और तुम्हारे दोस्त के लिए क्या लाई हूँ नाश्ता अरे वाँ आज मित्रा मिनी के साथ नाश्ता करेगी मैं देखकर आती हूँ कौन है आंटी यहां चिरिया तो देख सकते हैं हाँ क्यों ने आओ आओ अंदर आओ मिनी हा ममी देखो तुम्हारे दोस्ता आए हैं मित्रा को ड्रॉपर से खाना खाता देखका है बच्चों को बहुत हैरत और खुशी हुई उन्होंने उसे पकड़ने में मिनी की मदद की अगले दिन अंजू अपने साथ एक मूटी सी किताब लाई ये लू मिनी की की ताँ हो ये बटकों के बारे में है अच्छा इसमें से तुम सब कुछ पढ़ सकती हो ये ठीक है बटा है मित्रा शौबला कहलाती है शौबला? शौबला बच्चों ने खुश होकर उसे घेर दिया और सब कुछ पढ़ लिया मित्रा अब तक सेकड़ों मील उड़ चुकी होगी है ना सेकड़ों नहीं हजारों ये फिर से हजारों मील उड़कर अपने घर जाएगी बिचारी बटक अपनी दोस्तों को कितना याद कर रही होगी हम खेलेंगे इसके साथ हाँ अब तो इसके लिए नए दोस्तों बनाना और मिश्किल होगा हाँ क्योंकि ये कमजोर जो हो गई है ओड़ भी नहीं पाती है ठीक कहते हो हमसे ताकतवर बनाएंगे हाँ हाँ ठीक है हम इसे ताकतवर बनाएंगे इस वाकिये के बाद पड़ोस के बच्चे मिनी के बहुत अच्छे दोस्तों बन गए आखिरकार बच्चों को एहसास हो ही गया कि मिनी के साथ ना खिलने से उसे कितनी तकलीफ होती होगी आखिर उनके दोस्त परिंदे की रुखसती का दिन आही गया मिनी के पापा सब बच्चों और बतख को लेकर जील पर गए कि मिनी के अए झाए, झाए एब पाणा पानी में प्यार से बेटा, प्यार से झाए, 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 झाए ऐसे, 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 मित्रा, बेट्रा, वो अपने दोस्तों से में जा रही है, मित्रा, वो फुष होगी, बेटा, तुम भी खुष हो, ऐसे, ऐसे, अरे, ये तो उड़ गई, हाँ, देखो, देखो, कितनी तेज उड़ रही है, अब तो दिखाई भी नहीं दे रही, अहें का जाएगी, हाँ, वहाँ अपने देश्तों के साथ खेलेगी, और हो फुष होगी, जैसे मीनी अपने दोस्तों के साथ खेलती है, और खुश होती है, है ना, मीनी ने मित्रा को ताकतवर बना दिया, मीनी मित्रा की बहुत अच्छी दोस्त है, है ना, आचा मुस्करा, हम्सो, है यह, जबाँ आप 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 अगले दिन मेनी बालकनी में बच्चों को खेलते देखने लगी, तो पार्क में कोई नहीं था और फिर दर्वाजी की घंटी बजे और बच्चों की पॉज अंदर आ गई महबद भरे बहुत से नन्ने मुन्ने हाथों की मदद से मिनी सीडियों से उतरी और पार्क में ले जाई गई उसके बाद भला मिन्नी अकेली और उदास क्यूं रहती? आसमानी दोस्त अभी आप सुन रहे थे ये कारेकरम आलेक, पद्माराव, सैयोंजन, डॉक्टर चमनारा, कलाकार, पर्वेज गोहर, नीरच्छर्मा, मम्ता मलकानी बालकलाकार, अर्पिता, शालिनी, खुशी, श्रेयास, महमूद और रहमान धन्यांकन, बटिल्यांग लेंडो और शानु मुक्सीम, निर्मान, निर्देशन वा दोनिसंपादन, वंदिना अरी मर्दन, तथा प्रस्तुती, CIET, NCERT, नई दिल्ली, भारत कि प्रस्तुत थाइब शच्वान झाल झाल